Hello everyone, welcome to Rita Arora recipes channel. आज हम सिर्फ दो चीज़ों से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी, कुरकुरा और टेस्टी डोसा बनाएंगे और आपको इसमें नापने तोलने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, यानी बहुत ही आसानी से आप सिर्फ दो चीज़ों से क्रिस्पी डोसा बना सकते हैं। तो चलिए फिर देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक कटोरी UDAD DHULI DAL ली है और साथ ही इसके लिए हैं तीन कटोरी PARMAL चावल। मेरे पास PARMAL चावल हैं। अगर आपके पास उबला हुआ चावल या जिसे UKDA चावल कहते हैं या फिर IDLI RICE भी आप इसकी जगह ले सकते हैं। तो जो भी आपके पास इजीली अवेलेबल हो आप ले सकते हैं। आप कोई से भी चावल लें, बस आप ध्यान रखें कि हमने तीन कटोरी चावल और एक कटोरी UDAD DHULI DAL लेनी है। और अब हम एक पतीले में इन्हें डाल देंगे और इन्हें अच्छे से वॉश करेंगे पहले, ताकि जो भी इसमें इम्प्योरिटीज़ होगी या जो भी स्टार्च रहेगा वो निकल जाएगा। इस तरह से हम इसे मलते हुए अच्छे से धो लेंगे। ये देखिए मैंने चावलों को दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसके ऊपर फिर से पानी डाल देंगे और इतना पानी डालेंगे ताकि ये अच्छे से डूब जाए और पानी जो है एक से डेढ़ इंच ऊपर तक होना चाहिए। अब हम इन्हें पाँच से छः घंटे के लिए भिगो कर रख देंगे ताकि ये सब कुछ अच्छे से फूल जाएगा। और ये देखिए छः घंटे हो चुके हैं, मैंने इन्हें रात को भिगो दिया था और ये देखिए सुबह ये सब कुछ अच्छे से फूल चुका है। तो अब हम इन्हें ग्राइंड करेंगे। इसके लिए हमने यहाँ पर ग्राइंडर जार लिया है, इसमें ये डाल देंगे। दो से तीन करछी या फिर मैक्सिमम चार करछी हम एक बारी में डालेंगे और पानी हम थोड़ा सा ही डालेंगे जितनी हमें ज़रूरत रहेगी। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। और ये देखिए मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। आप ये देख सकते हैं ये बैटर काफ़ी गाढ़ा ही है क्योंकि इसमें थोड़ा ही पानी डालकर मैंने इसे ग्राइंड किया है। और, और अगर आप फिंगर्स के बीच इस तरह से इसे रब करेंगे तो आपको हल्का सा दरदरा लगेगा, क्योंकि जो चावल होता है वो बिल्कुल भी पेस्ट की तरह नहीं पिसता है, हल्का सा दरदरा रह जाता है। तो कोई बात नहीं, अब हम इसे इस बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसी तरह से हम बाकी के दाल चावल भी अच्छे से पीस लेंगे। और इतने दाल चावल को मैंने तीन बैचेस में पीस लिया है। और ये देखिए हमारा जो दाल चावल का बैटर है आप देख सकते हैं कितना गाढ़ा ही है। तो अब हम इसे ढक कर रख देंगे तकरीबन चार से पाँच घंटे के लिए किसी भी गर्म जगह पर रखेंगे। आजकल जैसे काफ़ी तेज़ धूप है तो आप इसे धूप में रख सकते हैं, या फिर अगर आपके यहाँ धूप नहीं आती है तो आप इसे किसी भी गर्म कपड़े में लपेट कर रख सकते हैं, या फिर माइक्रोवेव या अवन को बंद करके फिर उसके अंदर रख सकते हैं। आप ध्यान रखें माइक्रोवेव या अवन को चालू नहीं रखना है। और ये देखिए हमारा डोसा बैटर अच्छे से फर्मेंट हो चुका है, काफ़ी फूल चुका है। मैंने इसे तीन से चार घंटे के लिए धूप में रख दिया था और अब मैं आपको इसकी एयर पॉकेट्स दिखा रही हूँ। ये देखिए जब ये बैटर अच्छे से फर्मेंट हो जाता है तो इसके अंदर ये जाली सी पड़ जाती है और अच्छे से फर्मेंटेशन की खुशबू भी आने लग जाती है।
ये देखिए, और ये बैटर है इस समय काफ़ी लाइट फील होता है आपको अगर आप इसे मिक्स करते हैं तो, और फूला फूला भी लगता है। तो ये सारे इंडिकेशन ये हैं कि हमारा जो डोसा बैटर है वो अच्छे से तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे अच्छे से पहले एक बार मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हमें जितना बैटर चाहिए उतना हम इस बाउल में डाल लेंगे, बाकी का हम इसे फ्रिज में रख देंगे बाद में यूज़ करने के लिए। और इस बैटर को आप दो दिन तक फ्रिज में रख कर यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप इससे ज़्यादा यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसमें एक पान का पत्ता रख दीजिए, उससे भी इसकी शेल्फ़ लाइफ बढ़ जाती है। अब हम इस बैटर में से थोड़ा सा बैटर निकालेंगे, तकरीबन दो से तीन कड़छी भर के, और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसे की परफेक्ट कंसिस्टेंसी करेंगे। यानी ऐसा बैटर तैयार करेंगे ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना बहुत ज़्यादा पतला, जैसा कि डोसा तैयार करने के लिए होता है। और आपने अगर ध्यान दिया हो तो हमने इसमें अभी तक नमक नहीं डाला है, क्योंकि जो नमक होता है वो फर्मेंटेशन के प्रोसेस को स्लो कर देता है। तो हमने पूरे बैटर में कभी भी नमक नहीं डालना है। जो हमने बैटर फ्रिज में रख दिया है उसमें भी नमक नहीं है। जो अब हम डोसे तैयार करेंगे बस उसी बैटर में हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। तो आप ध्यान रखें, जैस जितना भी आपको बैटर चाहिए हो अभी यूज़ करने के लिए, बस आप उसी में ही नमक डालें। और अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप इसकी कंसिस्टेंसी इस समय देख सकते हैं, ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो हमारा डोसा बैटर ये तैयार हो चुका है और जो बाकी का बैटर है उसे मैंने फ्रिज में रख दिया है। और डोसे बनाने के लिए हमने पहले एक नॉन स्टिक तवे को गैस पर हाई फ्लेम पर पहले गरम कर लिया है। अब हमने गैस का फ्लेम लो कर दिया है और इस पर दो से तीन बूंद हम ऑयल की डालेंगे, फिर थोड़ी सी पानी की छींटे डालेंगे इस तरह से हाथ से ही। और अब हम इसे टिश्यू पेपर से साफ़ कर लेंगे। गैस का फ्लेम हमने लो ही रखा हुआ है अभी, आप ध्यान रखें। और अब हम इसके ऊपर एक करछी बैटर भर के डालेंगे इस तरह से और अंदर से बाहर की तरफ हम इसे लेते हुए पूरे में अच्छे से फैला लेंगे। और जब हमने इसे पूरा फैला लिया है तो अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। और ये ऊपर से हल्का सा ड्राई हो गया है तो मैं इसके ऊपर एक से दो चम्मच ऑयल डाल दूँगी और इसे थोड़ा सा मीडियम टू हाई फ्लेम पर पकने देंगे। और ये देखिए इसके ऊपर अच्छा सा कलर आ चुका है, इसके किनारे भी छोड़ दिए हैं इसने। तो अब हम इसे इस तरह से रोल कर लेंगे। और देखिए हमारा डोसा कितना बढ़िया, कितना क्रिस्पी बन के तैयार हुआ है। और इसी तरह से हम बाकी के डोसे भी तैयार करेंगे। लेकिन बस आपने ये ध्यान रखना है कि जो गैस का फ्लेम है वो आप अपने हिसाब से एडजस्ट करते रहें। जैसे डोसा बैटर डालते समय मैंने फिर से गैस का फ्लेम लो कर दिया है और इसे फिर से इस तरह से फैला लूँगी। अगर इस समय गैस का फ्लेम हाई होगा तो ना तो आपका डोसा बैटर इस तरह से फैलेगा स्मूथली और ये थोड़ा सा जल भी सकता है और साथ ही तवे से चिपक भी जाएगा। और ये थोड़ा सा ड्राई हो गया है तो मैं इसके ऊपर फिर से एक से दो चम्मच ऑयल डाल दूँगी। और ये देखिए, और जहाँ से भी आपको लगे कि ये एक साइड से पक रहा है दूसरी साइड से कम पक रहा है तो आप इस तरह से तवे को हल्का सा हिला भी सकते हैं, यानी आगे पीछे भी कर सकते हैं। ऐसा करने से भी आपका डोसा बिल्कुल इवनली पकेगा और इस पर अच्छा सा कलर आ जाएगा।
और डोसा बैटर का जो तवा होता है उसका भी आप ख़ास ध्यान रखें कि उसे कभी भी स्कॉच ब्राइट या फिर स्टील के जूने से रगड़ के साफ़ ना करें, उसे हमेशा प्लास्टिक के जूने से जो माइल्ड जो सॉफ्ट होता है उसी से ही साफ़ करें, तो वो उसमें स्क्रैचेस नहीं होंगे और जब आप डोसा बनाएंगे तो वो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा, बिल्कुल इवनली अच्छे से कलर आएगा। और हर बार इसमें हमें घी या पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि अगर आप घी या पानी बार-बार डालकर तवे को करेंगे तो इसके ऊपर डोसा बैटर चिपकेगा ही नहीं, और अगर चिपकेगा नहीं तो इस पर इस तरह से कलर और अच्छा सा टेक्सचर भी नहीं आएगा। और ये देखिए इस बैटर से हमारे कितने क्रिस्पी और कितने बढ़िया डोसे बनकर तैयार हो रहे हैं। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल Rita Arora Recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और नई-नई रेसिपीज़ के लिए।